एक अलग ही जोश भर दिया लेकिन इस फिल्म में सनी दियुल के अलावा भी काफी बड़े एकर्जने काम किया था इस फिल्म में सुनिल शेटी की पतनी का किरदार निभाने वाली एक ट्रेल सर बानी को भी आप नहीं भूले होंगे जिनके खूपसूरती ने फिल्म में चार चार लगा दिये थे लेकिन बॉर्डर फिल्म को रिलीज हुए 20 साल हो चुके है और ये एक ट्रेस इतना बदल चुकी है कि इन्हें पहचानन भी बेहत मुश्किल है सर्बानी काजोल की कजन है और वे दुर्गा पूजा के दोरान अकसर काजोल और उनकी फैमली के साथ दिखाए देती है बॉर्डर बॉक्स आफिस पर काफी हिट रही थी लेकिन उससे सर्बानी को ज्यादा फायदा नहीं हुआ था फिल्म बॉर्डर के बाद इन्होंने मल्यालम फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था बता दें कि सर्बानी पाकिस्तानी सिंगर शाजिया मंजूर के फेमस सौन्ध घर आजा सोनियों में नजर आई थी उनके साथ गाने में समीर सोनी थे सरबानी के भाई का नाम समराट मुखर जी है और बॉलेवुड के साथ साथ बंगाली फिल्मों में भी काम कर चुके हैं 1996 में इन्होंने बॉलेवुड फिल्म राम और शाम से डेब्यू किया था